Hello guys, welcome back to TellyWood Replay. तो गाइज, चार साल तक Anupama serial में काम करने के बाद Sudhanshu Pandey ने ये सीरियल को एग्जिट करने का फैसला ले लिया। तो उन्होंने फैसला लिया या फिर ये प्रोडक्शन की तरफ से फैसला था, आइए जान लेते हैं, because लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं इस चीज़ को लेकर और काफ़ी ज़्यादा रूमर्स वगैरह भी इसी को लेकर फैल रहे हैं। सबसे पहली बात मैं आपको ये बता दूं कि अभी के लिए कंफर्म्ड अपडेट किसी भी तरफ से नहीं है, ना ही Vanraj की तरफ से, ना यानी कि ना ही सुधांशु की तरफ से, ना ही प्रोडक्शन या फिर Rajan Shahi की तरफ से कि इनके शो को छोड़ने का, एग्जिट करने का एक्चुअल रीज़न क्या रहा है। तो अब यहाँ पर कंफर्म्ड तरीके से हम किसी भी रीज़न को नहीं बता सकते, लेकिन मेन पॉइंट ये है कि सीरियल से जुड़े कुछ सोर्सेज होते हैं जो कि अंदर की खबरें वगैरह देते हैं। अभी खबरें पे विश्वास करना हमारे बल पे है और खबर जो है वो कई बार सच भी हो सकती होती है, कई बार झूठ भी हो सकती होती है। लेकिन गाइज, कुछ इंसाइडर सोर्सेज हैं जो कि ये कह रहे हैं कि Sudhanshu Pandey ने सीरियल एग्जिट करने का जो फैसला है वो खुद नहीं लिया, बल्कि प्रोडक्शन ने उनको कहा है सीरियल से एग्जिट ले लेने का। कुछ इंसाइडर सोर्सेज ये भी कह रहे हैं कि Sudhanshu Pandey और Rajan Shahi यानी कि प्रोडक्शन हाउस के बीच में काफ़ी टाइम क्रिएटिव प्रॉब्लम्स, क्लैशेस वगैरह देखने को मिलते थे और कई बार जो है प्रोडक्शन को Sudhanshu Pandey के टेंट्रम्स, ताने वगैरह भी झेलने पड़ते थे। ऐसा कुछ इंसाइडर सोर्सेज का कहना है। अब ये भी हो सकता है कि प्रोडक्शन वाले ही इंसाइडर सोर्सेज में से कुछ ना कुछ ऐसी खबर आगे फैला रहे हों, ये भी डेफिनेटली हो सकता है। तो अभी के लिए किसी भी चीज़ को आप कंफर्म्ड वैल्यू पे मत लीजिए। लेकिन इसी चीज़ को सपोर्ट करने के लिए एक और भी चीज़ हमें देखने को मिलती है, वो ये है कि गाइस Rajan Shahi और Sudhanshu Pandey दोनों एक दूसरे को अनफॉलो कर चुके हैं इंस्टाग्राम हैंडल्स पे। तो मे बी ये भी हो सकता है कि काम नहीं कर रहे वो एक दूसरे के साथ इन्वॉल्व नहीं है, तो मे बी इस करके अनफॉलो कर दिया हो, मे बी सिर्फ प्रोफेशनल रीजंस के कारण। और ये भी हो सकता है कि उनके बीच में सच में कोई क्लैशेस रहे हो जिस करके उन्होंने एक दूसरे को अनफॉलो कर दिया है। अब आने वाले टाइम में ये चीज़ें और क्लियर डेफिनेटली होंगी, धीरे धीरे चीज़ें सामने आ ही जाती होती हैं, लेकिन फ़िलहाल के लिए यही गॉसिप है जो कि हमारे सामने आ रही है। पहले भी वैसे ऐसे कई एक्टर्स रहे हैं जो कि प्रोडक्शन के साथ किसी ना किसी तरह के डिससेटिस्फैक्शन के कारण, कुछ ना कुछ क्रिएटिव डिफरेंसेस के कारण ये सीरियल को एग्जिट कर चुके हैं। लेकिन अभी के लिए Sudhanshu Pandey पे यही कुछ इंसाइडर सोर्सेज से सुनने को मिल रहा है, लेकिन अभी के लिए कुछ कंफर्म नहीं। आने वाले दिनों में जैसे ही कुछ कंफर्म होता है मैं उस पर भी वीडियो बनाऊंगा और आप लोगों को हर बार की तरह अपडेटेड तो रखूंगा ही। लेकिन मेन चीज़ है कि लोग डेफिनेटली सुधांशु को सीरियल में बहुत मिस करने वाले हैं। ऑन स्क्रीन इन्होंने जो भी अपना करेक्टर जिस भी तरह से प्ले किया है बहुत ज़्यादा आइकॉनिक रहा है और लोगों ने इनको बहुत ज़्यादा प्यार भी दिया है अब तक। तो गाइस कमेंट सेक्शन में बताइएगा आप इनको शो में वैसे मिस करने वाले हैं या फिर नहीं करने वाले, अपनी राय ज़रूर बताइएगा। क्या लगता है प्रोडक्शन के साथ इनकी कुछ प्रॉब्लम रही होगी या फिर ऐसे ही एग्जिट किया होगा कुछ और अपॉर्चुनिटीज़ के लिए। आने वाले दिनों में और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कर लो हमारे चैनल को, बेल आइकन भी दबा लो। फिलहाल के video में इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट video में। अभी के लिए चलता हूँ, गुड बाय।